तो दोस्तो भारत की पहली बुलेट इन परियोजना यानि मुंबई से लिगर के एहमदबाद के विज़ें बनने वाली 508 किलोमेटर हाइज स्पीड रेल कॉर्पेशन लिमिटेड ने लगबग 100% सेविल कॉंट्रैक कंस्ट्रक्शन का अलाइमेंट कर दिया है इन गुजरात वहीं दूसरा और बड़ा अपडेट ये है कि गुजरात राज के वड़ोदरा में हाइस्पीड रेल स्टेशन साइट 8 किलोमेटर वायडग डिजाइन के और निर्माड के लिए L&T जो कि एक भारती कंपनी है उसके साथ एनचा साथ CL ने समझोते हैं पर साइन किये हैं जो 20 किलोमेटर लंबाई के पियर्स के काम को भी कम्प्लीट किया जा चुका है और जिसमें 110 किलोमेटर लंबाई वाले पेल्स साथे में पाइल कैप, उपन फाउंडेशन, वेल फाउंडेशन, पियर कैप का निर्मान अभी प्रगति पर है साथी में जानकारी करब को बता दे जहां पर 508 km high speed real corridor में से 3502 km हिस्सा गुजरात में हैं और 4 km लगभग दादरानगर हवेली में हैं और 156 km महारास्ट में इस्थित है जहां गुजरात के अंदर 98.6% और दादरानगर हवेली में 100% भूमी का देगरहन किया जा चुका है वहीं महारास्ट में अब तक सिर्फ 62% भूमी का देगरहन ही किया गया है जहां इस पिसली गुजरात की बात की जाया तो यहां पर साबर मती एहमदाबाद आनन वड़ोद्रा भारुत सूरत बिलमोरा और वापी सहित 8 high speed rail stations को आपस में connect किया जाएगा वहीं वड़ोद्रा high speed rail station के अंदर एक नई चीज हमें facilities प्रोवाइड की जाएंगी लास्ट में बात की जा तो गुद्रात के आठ जिलों से होकर गुजरने वाले stations के लिए गार्डर्स कास्टिंग और एक्शन के काम को भी शुरूब किया जा चुका है जो कि बहुत जल कंप्लीट कर लिया जाएगा तो दूस्तों यह हैं बुल स्ट डिलों